Akshaya Tritiya पर आप 10 सरल उपाय कर सकते हैं, इससे आपको मनचाही खुशी हासिल होगी। बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल moksh में। चैनल पर नए हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दें ताकि आपसे कोई भी महत्वपूर्ण जानकारी ना छूट पाए। Akshaya Tritiya पर इस साल काफ़ी शुभ योग बन रहे हैं, साथ ही इस दिन काफ़ी अच्छे मुहूर्त भी हैं और शुभ मुहूर्त आपको पूरे दिन देखने को मिलेंगे। 10 सरल उपाय आपको बताते हैं जिससे आप खुशियां हासिल कर सकते हैं इस Akshaya Tritiya पर। जी हाँ, सबसे पहला है राम रक्षा स्रोत का पाठ। जो लोग बीमारियों से ग्रस्त हैं उनको आज के दिन राम रक्षा स्रोत का पाठ अवश्य करना चाहिए। आज के दिन यानी कि Akshaya Tritiya वाले दिन। Akshaya Tritiya के दिन तीर्थ स्नान तथा पितृ तर्पण का विशेष महत्व है, अतः इस दिन ये कार्य अवश्य करें, इससे पितृदोष से मुक्ति मिलती है। तीसरा, रामचरितमानस। इस दिन श्री रामचरितमानस के अरण्य कांड का पाठ करना चाहिए। इसमें भगवान राम ऋषियों और महान संतों के को दर्शन देते हैं और उनके जन्म जन्मांतर के पुण्य का फल प्रदान करते हैं। ये पाठ करने से भगवान श्री राम की भक्ति आपको प्राप्त होगी। चौथा है तिजोरी में रखें ये चीजें। Akshaya Tritiya के दिन अपने पूजा स्थान में एकाक्षी नारियल को लाल वस्त्र में बांधकर समर्पित करें और एकाक्षी नारियल को लाल वस्त्र में बांधकर अपनी तिजोरी में रख लें। इस दिन चांदी की डिब्बी में शहद और नाग केसर भरकर अपनी तिजोरी में रखें, इससे धन धान्य में वृद्धि होगी। पांचवा है कुंभदान। इस दिन जल से भरा मिट्टी का घड़ा मंदिर में दान करें, साथ ही कुल्हड़ सकोरे भी दान करें। इससे जीवन में सुख समृद्धि में वृद्धि होगी। छठा है अन्नदान। इस दिन सत्तू, ककड़ी, खरबूजा, चावल, दूध, दही, घी, फल, सब्जी, इमली, शहद, पंचमेवा, सीधा दान करें। सातवां है भाग्योदय। अगर आपका भाग्योदय नहीं हो रहा है तो Akshaya Tritiya के दिन प्रातः उठते ही सर्वप्रथम 11 गोमती चक्रों को पीसकर उनका चूर्ण बनाकर अपने घर के मुख्य द्वार के सामने अपने इष्ट देव का स्मरण करते हुए बिखेर दें। इस प्रयोग से कुछ ही दिनों में भाग्योदय होना शुरू होगा तथा दुर्भाग्य समाप्त होकर जीवन में खुशहाली आएगी। आठवां, व्यापार। अगर आप व्यापार में अधिक लाभ पाना चाहते हैं तो 27 गोमती चक्र लेकर पीले या फिर लाल रेशमी कपड़े में बांधकर अपने व्यापारिक स्थान अथवा प्रतिष्ठान के मुख्य द्वार पर बांध दें। ये कार्य करने भर से आपको व्यापार में आशा निरूप लाभ मिलने लगेगा। नौवा है सुख शांति। अक्षय तृतीया के दिन घर में सुख शांति बनाए रखने के लिए ग्यारह गोमती चक्रों को एक लाल रेशमी कपड़े में बांधकर चांदी की डिब्बी में रखकर पूजा स्थान में रख दें। इससे घर में हमेशा सुख और शांति का वास बना रहता है। दसवां है माता पूजा। अक्षय तृतीया ललिता और श्री सूक्त का पाठ कर माँ त्रिपुर सुंदरी एवं माता लक्ष्मी का अर्चन करें, इससे धन लाभ होगा। जी हाँ, ये दस उपाय आप कर सकते हैं। और ख़बर के अंत में हम आपको यही कहना चाहेंगे कि जो भी जानकारी हमने आप तक पहुंचाई है, तमाम ग्रंथ और ऑनलाइन मिली हुई जानकारी के आधार पर ही हमने आपको ये महत्वपूर्ण जानकारी दी है। मोक्ष चैनल इसका कोई भी दावा नहीं करता है। ऐसी तमाम अपडेट्स के लिए, ऐसी तमाम महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए, वीडियोस के लिए तुरंत मोक्ष चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दें ताकि आपसे कोई भी वीडियो छूट ना पाए।